सब्जेक्ट इलेक्रिकल वाइरिंग टोपेक टेबल फेन मित्रो आम तो टेबल फेनना नाम थी इना वर्किंग थी आपड़े खूब वाक एक छी हैं गणी खरी ब्रांड्स टेबल फेन मा आवेलेवल छे आयां तमने टेबल फेन बतावेलो छे एन इंदे तमे नीचे मार्क करी सको छो के रेगुलेटर छे चार ब्लेड्स छे एनू गार्ड छे वगरे वगरे आवो टेबल फेनना आपड़े डीजल मा चोईए टेबल फेन ना मेन पार्ट्स टे अंदे तमे चर्चा करो तो एनू फाउंडेशन अथा बेज रेगुलेटर मेकनिजम अथा फेन रेगुलेटर एनू ओसिलेटिंग मेकनिजम ब्लेड्स अथा पांख्या गार्ड्स आने मोटर सो फेन मोटर, मेन बोडी, फेन ब्लेड्स, रेगुलेटर, ओसिलेटिंग मेकनिजम, माउंटिंग, बेस, गार्ड वगेरे ना मेन भाग छे सवधी पेला मोटर, मोटर जेचे आपड़ा चर्चा केरा मुझब, सिंगल फेज, कैपेसिटर स्टार्ट, कैपेसिटर रन टाइप नी, इंडेक्सन टाइप नी मोटर प्रिफर करवा मा आवे छे आ जे चे टेबल फेन नी एक मोटर में तमने दर्शावली चे माँ वैनिंग क्लियरली विजिबल चे एनी अंदर कैपेसिटर जे चे ए मुकवा मा आवे चे आ जे चे एनी रोटर नी मेन शाफ्ट चे सामाय ते साइट थी सित्तर वोट नो टेबल फेन होई चे अवे 100 वोट नी आसपास ना पमडे चे काण के लोको जे चे वधार हवा माटे मोटी साइज ना पंखा वापरता थाया चे इफिसेंसी जे चे एपन अवे घणी सारी फेन नी अवेलेबल थेगे चे लगनस मंडप नी अंदर ने तमें जो चो ये सामे दे 200 थी 200 वोट सु दिना टेबल फेन आवे चे वेले टेबल फेन ने पड़ेन सामाय दे पेडेस्टल फेन तरीके ओड़कवाम आवे चे के जने अंदर हाइट छे फेन नी ए त्रोन थी चार फूट नी आसपास नी होई चे के जे वेरियेबल होई चे वदगट करी सकाय चे चार पोल, सिंगल फेस इंदक्शन मोटर, स्टेटर वैनिंग is of two parts स्टार्टिंग वैनिंग, रनिंग वैनिंग, केपैसितर स्टार्ट, केपैसितर रन टाइप नी मोटा भागे टेबल फेन नी मोटर होई चे ओसिलेटिंग मेकेनिजम जे छे ए फेन ने पार्शिली रोटेट कर चे सेमी सर्कल एरिया मां फूल सर्कल नहीं फूल सर्कल रोटेट करो तो तमारे कॉरंट ने आपवाना स्फेजा ने न्यूट्रल जे छे एनू घणू प्रोब्लेम थाई छे आनिंदर ए मेकेनिजम टाडवा माटे थाई अने आम भी अट्लू मेकेनिजम जे जरूरी छे घणू थे पड़ाचे कानके एक खुणा माराखो तो पटेबल पंख होचे चल्मो सेमी सर्कुलर पाथ मा आपेल तमारे लगबग आखा रूम निंदर हवा मड़ी रेती होई छे मेकेनिकल डीजाण जे छे बेकसाइड मा पेली होई छे अनने ए ओसिल्येटिंग मेकेनिजम दे ओनो करू येना मटे नी बने खासवीच आपेली होई छे सामान निरते 4-5 टाइम ओसिलेटिंग मेकेनिजम छे 4-5 रोटेशन एक मीट मा आपे छे ओसिलेटिंग मेकेनिजम कहीं गण से आप रकार्न होई छे तमने जोई सको छो आपने सेडी नो संचो संचो ने सिचोड़ो पहसुआहें पहसी नो सेडी नो रस आपने काठी ने आपता होई चे मानसो होई तमें एल मिकेनिजम अने आ मिकेनिजम मा बोई लामबो फरको तो नाथी तमें जोई सको छो आटेक्नो मिकेनिजम फेन रेगुलेटर resistance is inserted to control the speed more the resistance less will be speed and vice versa very clear from the definition itself प्रिक्षाम आपने जित्युनेंदर यहू पूछवाम आविए छे के पंखा आपर टुक नोज लखो तो तम्य डिफरेंट पार्ट्स लखी सको छो, ए पार्ट्स नूँ वर्किंग लखी सको छो, अधर पार्ट्स ने अंदर माउंटिंग प्लेट, गाड कवर, लिटिंग हैंडल आने सप्लाइ वायर होई छे, पंखा नंदर सवती वधार कज कई सकाई के rewind, that's all, बाकी मोटा भागे सिलिंग फ्यन होई के table फ्यन होई, इने अंदर बिजा प्राकार ना कोई fault आवता नथी, हाँ, सिलिंग फ्यन ने अंदर जो winding body short थयू होई तो तमारे आखा घर ने अंदर शोक आवानी सक्याता छे, एवा केस ने अंदर साथे connected छो, काणके ये जरूरी छे, ने तर पंखो ना बता आड़े body short, आने जो ए टेस्टर ने लाइट थाती होई, तो एनू body short थयू छे, आपड़े पंखा ने जे रिवान करी, आने body short छे, रिमूव करवू जोई ए, आने body short ने काणे बिजू एक एपन प्रस्न थेई स सके छे, एले एन रिमूव करवू आमाटे थाई, आने तमारे body short पंखो identify करवो पड़े, एक एक फेन ने body touch करावी ने, आने त्यार बाद जे फेन खराब थयो होई, ना ख्या खू वाइनिंग जे छे, रिप्लेस करवू जोई ए, आशा राखू छू तमने पंखा नो पिर होई residual current detector तो automatically जे छे, तमारे पंखो short थाई होई तो automatically ये तमारी circuit ने switch off करी दे छे, आने तमारे कई पंखो छे, turn by turn switch on करी आने, चेक करी सको, छो के कया द्वारा आरसीली जे, ट्रिक थाई जाए छे, थेंक्यू